तो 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 नमस्कार बजस्टूरी की सेक्शन में एक बर फिर आपका स्वागत है हमारे साथ हैं डॉक्टर राज नाराइन शाहू सर जो अंकुर्म IBF में एक कहें तो IBF के साथ साथ डारेक्टर भी है सर नमस्कार हमारे चलम आपका स्वागत है सर आपको डे सरी शुप कामराइं की नई वेंचर की शुरवाद जम्शित्पूर में कर रहे हैं सेम स्ट्रक्चर में तो क्या कहना चाहेंगे सर यह लोगों के डिमांड का हम लोग फुल्फिल कर रहे बिल्कुल साथ क्योंकि पहले कुछ पेसेंट आए थे हमारे यहाँ नहीं हो गया जिजर्ट जो तो इस पेसिल डिमांड का एक सेंटर वहां पर भी हो ताकि लोगों का रिक्विस्ट बिल्कुल साथ और यह सर आप सर्वे कि होंगे आप देखे होंगे मांड में लोग जैसे आपने लाइब में बताया हमी कि दूर से जो लोग वहां से आते हैं चार-चार घंटे का सफर ताहिए फिर वहां पर तो यह मनमें और टेकनलोजी के मामले में जामशुटपूर का आपके तरह से आग सबसे पूर देखिए एक तो वह प्रोडेक्टिव हाँ इंडेस्ट्रिल एरिया में डवलप्मेंट का जादा है जादा है जादा हो जाएंगे कि वहां जो भी इस तरह से समेशा से जूज रहे हो लोग को इसका समाधान मिले अच्छे टेकनोलोजी के साथ सेम फीचर होगा सब कुछ सेम होगा जब यहां पर उसमें कोई डिफरेंस वगरा सारे सब कुछ होए सही होगा जामसूत्र का प्रॉपर एड्रेस बता दिये सर क्या है सर अंकुरा माइब सेकेंड प्रोर मीरा टावर एबव जलसा रेश्टोरेंट है जी हातुर वाली रोड म रहान पर सदुन में है सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दो साल राची में हो चुके हैं और आप जमशितपूर में उनकी उडान बढ़ने वाली है जमशित्पूर में 24 तारीक को शुरुवात ये करेंगे सारी बाचीत करेंगे डॉक्टर रोही सिर्वास्तव से जो अक्की एक IBF मैं आपको बहुत सारी शुव काम नाएं जो कि 24 तारीक को हम लोग अनकूरम की दूसरे विंग को शुरुवात जमशित्पूर में करेंगे क्या गहना चाहेंगे जैसा की नाम इनों बता है मेरा नाम डॉक्टर रुष रवास्तावी को मैं अनकूरम आइब इसी उद्देश से उपन किया था कि ताकि वैसे मरीज जो खर्च की वज़ासे काफी दाना है रहते कि इस प्रक्रिया में काफी खर्च होती है और मैंने इसी धाना से इस सेंटर का इनोबरेट किया था कि वैसे मरीज जिन की पैसों की वज़र से नहीं कर पा रहे हैं उन्हें कम खर्च में सुविधा दी जाए दो साल इसे स्टार्ट करने के बाद मुझे लोगों का इतना प्यार मिला और मुझे ये महसूस हुआ लोगों के रिक्वेस्ट है कि आप एक जम शेपूर में सेंटर ओपिन करें ताकि वहां भी लोग इस सुविधा का लाब उठा सकें इसी को मतने नजर अगते वे हमारा दूसा सेंटर जम शेपूर साक्षी में चौबइस तारीक को इसी में में 14 स्टेंबर को इनॉबरेट होने वाला है तो मैं जब शुरुवात हो गया तो जो फैसलेटिस यहां पर है सेंटर इसलेटिस वहां भी रहेंगी सक्सेस्रेट भी हमारे यहां काफी अच्छा है और इस सक्सेस्रेट को हम वहां में देगा थैंक्यों सो मुच मुच मुच